ऑल राइट गाइस, तो अभी तक हम लोगों ने फर्स्ट लेवल कैसे कंप्लीट कर लिया था अपने पिछले वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग Second Level Cache एनेबल करेंगे और एनेबल करने के बाद कैसे हम लोग यूज़ करेंगे। Second Level Cache मल्टीपल सेशंस के बीच में भी अवेलेबल होती है। That means एक सेशन से डेटा निकालते हैं, फिर दूसरे सेशन से डेटा निकालते हैं, तब भी हमारा क्वेरी फायर नहीं होती है। That means ये जो लेवल, ये जो कैशे लेवल है वो Second Level Cache लेवल है और ये फैक्ट्री लेवल पे अवेलेबल होगा। That means आप जहाँ जहाँ फैक्ट्री लेवल फैक्ट्री यूज़ करोगे पूरे एप्लीकेशन में, वहाँ वहाँ कैसे आप यूज़ कर पाओगे। तो सबसे पहले इस कैसे को एनेबल करना होगा। एनेबल करने के लिए <clears throat> बहुत सारे कैशे प्रोवाइडर है, जैसे ई एच कैसे है, ओ एस कैसे है, तो हम लोग यूज़ करेंगे ई एच कैसे, और यही कैसे सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम लोग आएंगे pom dot X M L में और यहाँ पे कुछ जार फाइल लगाएंगे। Second Level Cache की इंप्लीमेंटेशन लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लगाएंगे। तो हम लोग चलेंगे इंटरनेट पे, आ जाएंगे इंटरनेट पे और गूगल पे आप सब लोग आके सर्च करेंगे ई एच कैसे मेवन। आप देख लीजिए जो यहाँ पे मैंने सर्च किया है ई एच कैसे मेवन, और आप सबसे पहली वाली डिपेंडेंसी ओपन कर लेंगे। परफेक्ट है, यहाँ पे ये वाली में डिपेंडेंसी ओपन कर लेंगे और आप इस वाली डिपेंडेंसी पे क्लिक करके इस वाली फाइल को आप क्या करेंगे, अपने pom dot X M L में लगा लेंगे। ये बेसिकली इंप्लीमेंटेशन फाइल है, कहीं भी आप डिपेंडेंसीज के अंदर आप पेस्ट कर दीजिए सिंपली। उसके बाद हम लोग हाइबरनेट ई हाइबरनेट कैशे करके भी एक जार फाइल होती है, उसको भी लाना होगा। तो फिर से हम लोग गूगल पे सर्च करेंगे हाइबरनेट कैशे मेवन और ये वाली डिपेंडेंसी भी हाइबरनेट ई एच कैशे यहाँ पे हम लोग ला के पेस्ट करेंगे। बट इंपॉर्टेंट वाली बात है, जो वर्जन आप यूज़ कर रहे होगे वही वर्जन यहाँ से डाउनलोड करोगे। सो, मैं यूज़ कर रहा हूँ 5.2.5, ये 5.4.5। एक बार हम लोग आके चेक कर लेंगे, ठीक है। अभी तो वेट कर लेते हैं, जिसको कॉपी करके लाते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। हम लोग अपने इसके नीचे पेस्ट करेंगे और एक बार वर्जन चेक कर लेंगे हम लोग। हाइबरनेट का वर्जन हम लोग का है 5.4.5 और यहाँ पे भी हम लोग का हाइबरनेट कैश है 5.4.5। तो ये दोनों डिपेंडेंसी चाहिए होंगे, इसको सेव कर लेंगे। उसके बाद हम लोग को कैशे इनेबल करना होगा, Second Level Cache, और हम लोग आएंगे अपने हाइबरनेट कॉन्फ़िगरेशन फाइल में यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ एट्रीब्यूट्स यूज़ करेंगे। सबसे पहले आपको एट्रीब्यूट यूज़ करना है, ठीक है, प्रॉपर्टी लगा दो, कुछ प्रॉपर्टीज लिखनी होंगी। सबसे पहले आपको लिखना है cache C A C H cache dot use underscore use underscore second underscore level underscore cache, और यहाँ पे आपको ट्रू कर देना, ठीक है। That means हम लोग बता रहे हैं अपने हाइबरनेट को कि हमें यूज़ करना है Second Level Cache ट्रू, इसीलिए बाय डिफॉल्ट इनेबल नहीं थी। उसके बाद हमें यहाँ बताना पड़ेगा कैसे का क्लास बताना पड़ेगा, Second Level Cache का क्लास बताना पड़ेगा। तो उसके लिए भी एक प्रॉपर्टी हम लोग लगाएंगे, हम लोग लगाएंगे सिंपली प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी में हम लोग जो एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे वो है कैशे डॉट रीजन, ठीक है, कैशे डॉट रीजन dot factory class. आप जाके नेट से भी देख सकते हो, बट अगर आप <clears throat> सिंपली यहाँ से लिखना चाह रहे हो तो दो प्रॉपर्टीज़ हैं, आप दोनों लिख के यहाँ पे हमें चाहिए होगा कैसे का क्लास, ठीक है, कैसे क्लास जिसका नाम है ई एच कैसे या ई एच कैसे रीजन फैक्ट्री, ठीक है। बट हमें पैकेज का नाम भी चाहिए, तो एक काम करते हैं हम लोग, कैसे ढूँढने के लिए आप सिंपली क्या करोगे, आप <clears throat> सिंपली पहले काम करते हैं क्लास बना लेते हैं, फिर एक जुगाड़ बताता हूँ। यहाँ पे ई एच कैसे विद ई एच कैसे रीजन फैक्ट्री कैसे ढूंढोगे, तो सिंपली यहाँ पे आते हैं अपने क्लास बना लेते हैं। तो राइट क्लिक करते हैं और न्यू पे चलते हैं और यहाँ पे क्लास बनाते हैं जिसका नाम देते हैं सेकंड सेकंड कैसे एग्जाम्पल, और हम लोग इस पैकेज में रख देते हैं com dot com dot second cache, enter कर देते हैं और सिंपली यहाँ पे बना लेते हैं मेन मेथड, अपना मेन मेथड बना लेते हैं। तो हम लोग लिखेंगे मेन, और मेन में यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे टाइप करना। ध्यान से देखिए ई एच कैशे, ठीक है। तो आपको ये देखिए क्लास मिलेगी E H cache region factory, ये देखिए क्लास, ठीक है, E H cache region factory, ये वाली क्लास मिलेगी। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग आपको सिंपली ये वाली क्लास पूरा यहाँ से कॉपी करना है, क्योंकि ये क्लास जो है वो पैकेज के नाम के साथ है, और सिंपली अपने हाइबरनेट कॉन्फ़िग में लाके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। परफेक्ट है। इतना अगर आपने कर लिया तो कॉन्फ़िगरेशन आपने कर लिया, और यहाँ पे आके इसको हटा देंगे। तो सिंपली मैंने ऐसे ही लिखा था बस, क्योंकि हमें ये पैकेज का नाम मिल जाए इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा था। तो अब दोनों कॉन्फ़िगरेशन हमारी हो गई। यहाँ पे आपको यूज़ करना है cache use second level cache true, और region dot factory underscore class में आपको E H cache region factory class का फुल्ली क्वालिफाइड क्लास नेम लिखना है। परफेक्ट है। इतना काम होने के बाद अब हम लोग को कुछ काम और करना पड़ेगा हम लोग को, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो एंटिटी होगी हमारी वो नॉट कैशेबल होती है, मतलब Second Level Cache में हमें लाने के लिए वहाँ पे एक एनोटेशन वगैरह यूज़ करना पड़ेगा। तो हम लोग अपने स्टूडेंट को बनाना चाहते हैं, तो हम लोग आ जाएंगे अपने स्टूडेंट पे, कॉम डॉट ट्यूट पे, वेयर is student, यहाँ पे स्टूडेंट पे, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एंटिटी के नीचे एक और एनोटेशन लगाएंगे कैशेबल, ठीक है, लगाएंगे कैशेबल, ठीक है, कैशेबल जावा डॉट परसिस्टेंट, और फिर हमें स्ट्रेटजी बतानी होगी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कैशे कैशे, और हमें यहाँ पे अंडरस्कोर में लगा के यूसेज लिखना होगा, और यहाँ पे लिखना होगा cache concurrent strategy dot. कई सारी स्ट्रेटजीज होती हैं, एक है नन, रीड ओनली, अगर आप सिर्फ डेटा रीड कर रहे हो तो रीड ओनली यूज़ कर सकते हो, रीड राइट यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल अगर डेटा आप चेंजेस नहीं कर रहे हो तो रीड ओनली यूज़ करो, तो मैं यहाँ पे रीड ओनली यूज़ कर ले रहा हूँ, ठीक है, परफेक्ट। इतना काम करने के बाद अब आपकी हाइबरनेट की जो Second Level Cache है वो इनेबल्ड है, और हाइबरनेट Second Level Cache में आप ये वाली एंटिटी क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। चलिए देखते हैं, यूज़ करते हैं। तो हम लोग अपने आ जाते हैं मेन क्लास में, मेन क्लास में यहाँ पे, और हम लोग बनाते हैं सबसे पहले आ, अपनी फैक्ट्री। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे न्यू कॉन्फ़िगरेशन dot configure dot build session factory और एक वेरिएबल ले लेंगे, साइन कर देंगे फैक्ट्री, ठीक है। उसके बाद हम लोग दो सेशन बनाएंगे, ध्यान से देखिए। हम लोग लिखेंगे factory dot open session, open session और एक वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। तो वेट कर लेते हैं, हाँ वेरिएबल में सिंपली क्या करेंगे, स्टोर कर देंगे, इसका नाम देंगे सेशन वन और इस सेशन को सिंपली हम क्लोज कर देंगे। तो स्पेलिंग थोड़ा सही कर लेते हैं, सेशन वन परफेक्ट है। इसको हम क्लोज कर देंगे, सेशन वन डॉट क्लोज और एक सेशन और ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो हम फिर से लिखेंगे फैक्ट्री डॉट ओपन सेशन और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग ले लेंगे सेशन टू और इस सेशन टू को भी क्या कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, ठीक है। अब सिंपली हमारे पास दो सेशन है, that means एक सेशन ये है, इसके अंदर आप यहाँ पे कॉम करोगे तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फर्स्ट और यहाँ पे लिख देता हूँ सेकंड। तो बेसिकली जो first level cache था उसका तो अब कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि सेशन मैंने यहाँ क्लोज कर दिया तो first level cache सिर्फ इसके इसके अंदर है। बट अगर आप फैक्ट्री लेवल कैसे यूज़ करोगे तो फैक्ट्री यहाँ ओपन हुई है, that means यहाँ भी और यहाँ भी सेकंड लेवल वाली कैसे यूज़ होनी चाहिए। चलिए तो हम लोग स्टूडेंट डेटा फेच करते हैं। कैसे फेच करेंगे, हम लोग लिखेंगे सेशन वन डॉट गेट और हम लोग लिखेंगे कि मुझे स्टूडेंट डॉट क्लास चाहिए और क्लास एक आईडी देख लेते हैं हम लोग डेटाबेस से, तो हमें चाहिए वन टू फोर टू फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाते हैं वन टू फोर टू फोर और सिंपली हम लोग एक वेरिएबल लेके स्टोर कर लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक वेरिएबल में इसको स्टोर कर लेते हैं स्टूडेंट वन में, ठीक है। उसके बाद हम प्रिंट वगैरह कर देते हैं, एस आउट स्टूडेंट वन को प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फिर से स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट निकालेंगे तो, बट हम लोग इस वाले सेशन में निकालेंगे, तो सिंपली इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग सेकंड रीजन में आके हम लोग इसको एस टू कर देते हैं और इसको एस टू कर देते हैं। तो आप देखोगे यहाँ पे मैंने एक सेशन ऑलरेडी ओपन किया है, फिर डेटा फेच किया है स्टूडेंट को, फिर प्रिंट किया है, सेशन को क्लोज कर दिया। That means first level cache का तो काम खत्म हो चुका है यहीं पे। अब हम लोगों ने दूसरा सेशन ओपन किया है, डेटा फेच किया है, सेम ऑब्जेक्ट, और फिर से सेशन को क्लोज कर दिया। अगर Second Level Cache इनेबल हो गई होगी तो एक ही बार क्वेरी चलेगी बिल्ट इन मल्टीपल सेशंस, ठीक है। तो हम लोग इसको ओपन रन करते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कुछ एरर आ गई, ध्यान से देखते हैं क्या एरर आ गई है।
सिंपली ये कह रहा है कि unable to create a requested requested this, ठीक है, और it is caused by this exception strategy selection exception. तो बेसिकली ये कह रहा है कि हम लोग इस वाले क्लास को रिजॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। तो शायद हम लोगों ने इस क्लास का नाम तो ठीक यूज़ किया, बट इस इसका पैकेज गलत यूज़ किया। ज़रा हम लोग पैकेज को ठीक करने की कोशिश करते हैं। हम लोग यहाँ पे आएंगे और सिंपली हम लोग क्या करेंगे, फिर से उस क्लास का नाम लिखने की कोशिश करेंगे। उस क्लास का नाम क्या था भाई, क्लास का नाम था ई एच कैसे रजिस्टर फैक्ट्री। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे और लिखेंगे E H cache control space region factory, ठीक है, ठीक है, रीजन फैक्ट्री। और इस बार हम लोग लेंगे O R G dot hibernate वाली, ये वाली लेंगे। तो सिंपली हम लोग इसको कॉपी कर लेंगे और ठीक है, इसको हटा देंगे और हम लोग आएंगे अपने इस क्लास के नेम के जगह पे ये चीज़ यूज़ करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। परफेक्ट है। और हम लोग ये यूज़ करेंगे, बाकी इसकी ज़रूरत नहीं है। तो आप ये चीज़ ध्यान दीजिएगा कि आपको यहाँ पे फैक्ट्री क्लास में आपको O R G dot hibernate dot cache dot E H cache internal dot E H region factory use करना है। ये चीज़ याद रखिएगा, ई एच कैसे रीजन फैक्ट्री जो कि O R G dot hibernate के अंदर है। फिर से हम लोग क्या करते हैं, अपने एप्लीकेशन को सिंपली रन करते हैं। जैसे ही आप अपने एप्लीकेशन को रन करोगे तो होपफुली अब हमारी सारी चीज़ ठीक ठाक चलेंगी। परफेक्ट है, सही है। तो आप देखोगे यहाँ पे कि हम लोगों ने जो क्वेरी फायर की थी, मतलब हम लोगों ने दो बार डेटा निकाला था बिटवीन मल्टीपल सेशंस, लेकिन क्वेरी एक बार ही चली। इसका मतलब जो कैशे था वो Second Level Cache एनेबल हो गया। आपने यहाँ पे एक डेटा निकाला, फिर आपने सेशन क्लोज किया, फिर दोबारा डेटा निकाला दूसरे सेशन से, तब भी आपकी एक ही क्वेरी फायर हुई है। इसका मतलब आप Second Level Cache आपके इस एप्लीकेशन में रन हो रहा है। तो होपफुली आपको चीज़ें समझ में आएंगी कैसे हम लोगों ने सेशन लेवल कैसे इंप्लीमेंट किया। और आप एक बार वीडियो देखिए, दो बार वीडियो देखिए, चीज़ें समझिए, क्या गलती हमने की है वो गलती आप मत करिएगा, चीज़ें समझिए, प्रैक्टिस करिए। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए और लाइक करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।